मध्य प्रदेश के एक जिले में चल रहे पुलिस चेकिंग अभ्यान का असर कुछ ऐसा हुआ कि बाईक तो बाईक, चार पहियों का ठेला चलाने वाले भी हेलमेट लगा कर सडक पर निकलने लगे हैं जी हाँ, सुनने में जरूर अटपटा लगेगा, लेकिन सच है ये वीडियो जो आप देख रहे हैं, MPK सीधी जिले का है जहां स्थानिय पुलिस दुआरा चेकिंग अभ्यान चला कर हेलमेट पहनने की सीख दी जा रही थी पुलिस लगातार बिना हेलमेट वाले दो पहिया वाहन चालकों का चालान काट रही थी अब इसे जागरुकता की कमी कहें ये हलमेट अभ्यान का खौफ की अपना ठेला लेकर जा रहा एक यूवक सिर्फ पर हलमेट पहने हुए नजर आया सीधी जिले में यातायात सुबेदार भागवत प्रसाद पांडे ने जब ये नजारा देखा तो ठेले पर हलमेट लगा कर जा रहे जूवक को रोका और ऐसा अजब काम करने का कारण जाना अगे नहीं जाने दे रहे थे ने तो हलमेट कहा लगा ये बता दो जोर से बोलो हलमेट उतार के बोलो उतार दो नहीं काटेंगे चला न उतार दो आपको बता दें कि हाई कोट के निर्देश के बाद हर जगहा पुलीस के दुआरा हेलमट लगाने को लेकर चेकिंग की जा रही है इसी क्रम में सीधी जिले के कलेक्टरेट के पास यातायाद प्रभारी सुबेदार भागवत प्रसाथ पांडे भी चेकिंग कर रहे थे हेले पर हेलमट लगाकर चलने वाल इस युवक ने भागवत प्रसाथ पांडे से और क्या-क्या बताया सुनिये जरा तो देखा आपने इसे जाग रुकता कि कमी ही कहिंगे कि इतने सारे अभिहानों के बाद भी काफी लोग यातायात नियमों से ठीक से परिचिती नहीं है केवल पुलीस की डर की वज़ा से लोग जैसे तैसे अंजाने में भले ही कुछ नियम पूरे कर देते हों लेकिन स्थिती चिंता जनक बनी हुई है पुलीस से डर की वज़ा से नहीं अपनी सुरक्षा के लिए नियमों का पालन करने की जरुवत है रही बात हेलमेट वाले वीडियो की जिसमें ठेले पे हेलमेट ले करके जा रहा है तो मैं आपसे एक विनम्र निवेदन करता हूं कि पुलीस के डर से नहीं अपनी सुरक्षा के लिए हेलमेट धारन करें डरिये नहीं, सुरक्षित रहिए, सुरक्षा का एक बहुत बड़ा अबयब है, हमारा हेलमेट, हेलमेट दो पहिया का दोस्त है, इसको साथ में रखिए, जैहिन, जैभारत, सड़क सुरक्षा, जीवन रख्षा ये वीडियो सोचल मीडिया पर खूब सुरक्षा बटो रहा है, बीरो रिपोर्ट नीउस तक